इस साल एक अप्रैल से देश में real driving emission RDE norms लागू होने वाले हैं। नए एमिशन नियमों को लेकर कई कंपनियाँ अपनी गाड़ियों को अपडेट कर रही हैं। इसमें देश की सबसे बड़ी कार कंपनी मारुति सुजुकी सबसे आगे है। मारुति सुजुकी ने Ignis हैचबैक को नए RDE नॉर्म्स के अनुसार अपडेट कर दिया है। नए अपडेट के साथ Ignis की कीमतें भी बढ़ गई हैं। एक रिपोर्ट के अनुसार Ignis की कीमत में सत्ताईस हजार रुपये की बढ़ोतरी की गई है। कीमत में बढ़ोतरी के बाद मारुति Ignis पाँच दशमलव पाँच पाँच लाख रुपए की एक्स शोरूम दिल्ली कीमत पर उपलब्ध है। मारुति Ignis के इंजन को अभी 20 फ्यूल कंप्लेंट बना दिया गया है। इसके अलावा कंपनी ने इसमें इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी प्रोग्राम ईएसपी और हिल होल्ड असिस्ट जैसे नए फीचर्स भी जोड़े हैं। Maruti Suzuki Ignis की बात करें तो इसका मुकाबला टाटा पंच और सिट्रोन सी तीन जैसी कारों से है। कंपनी Ignis में के सीरीज का एक दशमलव दो लीटर चार सिलेंडर इंजन देती है, जो अपने रिफाइनमेंट और बेहतरीन परफॉर्मेंस के लिए लोकप्रिय है। यह इंजन तिरासी पीएस की पीक पावर और 113 एनएम का अधिकतम टॉर्क देता है। हैचबैक को मैनुअल और ऑटोमेटिक दोनों ट्रांसमिशन के साथ उपलब्ध किया गया है। डायमेंशन की बात करें तो Ignis की लंबाई 3700 mm, चौड़ाई एक छह सौ नब्बे एम एम और ऊंचाई एक हज़ार पाँच सौ पचानवे एम एम है। फीचर्स की बात की जाए तो Maruti Ignis smart play studio touchscreen infotainment unit, steering mounted audio control, automatic climate control, power window, central locking, keyless entry, push start function, steering wheel के लिए टिल्ट एडजस्टमेंट, पावर जैसी सुविधाओं से लैस है। Ignis को वर्तमान में Sigma, Delta, AMT Delta, Zeta, AMT Zeta, Alpha और एएमटी अल्फा जैसे कुल सात वेरिएंट में बेचा जा रहा है। इसके अलावा Ignis में 320 लीटर का बूट स्पेस और 32 लीटर का फ्यूल टैंक मिलता है।